यस, गुड इवनिंग, खुश रहो, स्वस्थ रहो, सभी को एक एक मोल आशीर्वाद। Very good evening. तो और बताइए आज क्या था, होमवर्क क्या था? एने मोल्स आशीर्वाद चाहिए बेटा, वन मोल की वैल्यू नहीं पता तुम्हें, हैं? और ऊपर, हम्म, और ठीक है। हाँ भाई, वो टेलीग्राम पर जो ग्रुप है वो मेरा ही है, physical chemistry by AKK sir, physical chemistry by AKK sir. T dot M E. इसमें जैसे आज बीच में आई थिंक थोड़ी देर पहले क्लास रुक गई थी, तो कभी-कभी कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मैं यहाँ पर शेयर कर सकता हूँ, बट बहुत ज़्यादा नहीं, बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं कि कुछ आपको इस ग्रुप पर मिलना है। बस इस ग्रुप में अच्छी बात यह है कि कभी-कभी आप डेली क्या पढ़ रहे हो, एक पॉजिटिव चीज़ इस ग्रुप में ही होती है कि दिन भर में आज आपने कितने एफ, कितने आवर्स पढ़ाई की है, अपना स्कोर डाल सकते हो। समटाइम्स आपका कुछ इश्यूज है, कुछ प्रॉब्लम है, तो वो भी आप वहाँ पर शेयर कर सकते हो, ठीक है। बट ये नहीं कि डाउट्स पूछ रहे हो, इतना टाइम शायद मेरे पास भी नहीं है, तो इसलिए यहाँ पर बस कुछ अभी कुछ इंपॉर्टेंट हो तो आप वहाँ पर शेयर कर सकते हो, कुछ इश्यूज है तो वहाँ पर लिख सकते हो। आप अपना इंट्रो डायलॉग अब चेंज कर लो, ऐसा मैं देखूँगा बेटा उस पर क्या, वो भी नहीं पता मुझे, उस पर क्या है वो भी मुझे नहीं पता। सेवन डबल जीरो सेवन का मतलब क्या है? <laughs> ये मेरी पहली कार का नंबर भी था, अभी भी जो कार है उसका नंबर भी यही है, तो बस ऐसे ही। चलिए जी, तो अच्छा कार्तिकेय, ठीक है भाई, ठीक है, thanks बताने के लिए।
चलो जी, तो अब बताइए, पहले तो इधर उधर की बातें नहीं करते हैं, बहुत सारे अलग-अलग क्वेश्चन है। कोई पूछ रहा है सर आप कहाँ से हो, कोई पूछ रहा है आप IIT कहाँ से कर रखे हो, इधर उधर बहुत सारी बातें नहीं, काम की बात करते हैं। होमवर्क कुछ दिया था क्या, पहले तो ये बताओ, कुछ होमवर्क था क्या? होमवर्क क्या था? <laughs> कोई कह रहा कि सर इसका मतलब है सेवन डबल जीरो सेवन का हम साथ साथ है। वाह भाई वाह, सही इंटरप्रिटेशन है भाई साहब। रीड करने के लिए मैंने आपसे बोला था प्लांक्स क्वांटम थ्योरी के लिए मैंने लास्ट क्लास में बताया था प्लांक्स क्वांटम थ्योरी पढ़िए। एनसीईआरटी आपको पढ़ने के लिए मैंने बोला था। अच्छा बताओ एनसीईआरटी पढ़ी या नहीं पढ़ी आप लोगों ने? बस बेटा बस, अब इधर उधर की बातें ना करें, अपना जो ये क्रिएटिव माइंड है थोड़ी देर के लिए बंद कर दो भाई, ये थोड़ा सा क्रिएटिव माइंड बंद कर दो और सब्जेक्ट की बात करते हैं। सारी क्रिएटिविटी सब्जेक्ट पर लेके आ जाओ। तो क्या क्या पढ़ा, चलो मैं थोड़ा सा आपसे अगर पूछता हूं। हम्म, प्लांक्स क्वांटम थ्योरी आप लोगों ने पढ़ी, कौन से ईयर में दी थी उसने, बता सकते हो? प्लांक्स क्वांटम थ्योरी कौन से ईयर में दी थी? 1900 में, कोई लिख रहा 1802 में। अच्छा ये बताओ, उसमें एक लाइन लिखी हुई, कौन कौन सी ऐसी थ्योरीज है, कौन कौन से ऐसे ऑब्जर्वेशंस हैं जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी से एक्सप्लेन नहीं किए जा सकते। Following are, following are some of the observations Which could not be explained with the help of even the electromagnetic theory of 19th century. कौन-कौन से वो एक्सपेरिमेंट्स थे? Black body radiation experiment, photoelectric effect, variation of heat capacities of solid as a function of temperature. ये क्या होता है वो अभी नहीं पता आपको, but and line spectrum of atoms with special reference of hydrogen. ये कुछ चार चीजें ऐसी थी जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी से एक्सप्लेन नहीं की जा सकती थी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी से एक्सप्लेन नहीं की जा सकती। इनको हम प्लांक्स क्वांटम थ्योरी से एक्सप्लेन कर सकते हैं, तो इसीलिए फाइनली प्लांक्स क्वांटम थ्योरी को एक्सेप्ट किया गया। ये सारी चीजें धीरे-धीरे सब समझ में आ जाएगी आपको। इसमें जो लिखा हुआ ना फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या होता है, स्पेक्ट्रम क्या होता है, स्पेक्ट्रल लाइंस क्या होती है, ये सब आपको समझ में आ जाएगा। थोड़ा वेट करो, जस्ट मैं आपको चेक कर रहा हूं कि आप लोगों ने ये पढ़ा है या नहीं पढ़ा है। तो फाइनली यहां पर आपने अगर पढ़ा हो तो इसमें लिखा हुआ Pla-, Planck's assumed that radiation could be subdivided into discrete chunks of energy. He suggested that atoms and molecules could emit or absorb energy only in discrete quantities and not in a continuous manner. And not in a continuous manner. He gave the name quantum to the smallest quantity of energy, quantum या photon भी कह सकते हो, that can be emitted or absorbed in the form of electromagnetic radiations. Right? That can be emitted or absorbed in the form of electromagnetic radiation. Discrete means अलग-अलग बेटा, टुकड़ों में। गूगल है बेटा, इतना गूगल पे ढूंढ लिया करो। तो लास्ट क्लास में हमने स्टेटमेंट लिख ही लिया था, a substance can emit or absorb, a substance can emit or absorb light in discrete quantities. Emit or absorb light in discrete quantities called quanta or photon. And एक सिंगल फोटोन की जो एनर्जी होगी, एक सिंगल फोटोन की एनर्जी जो होगी वो H nu, this is energy of a photon.
एच जहाँ पर क्या है? प्लांक्स कांस्टेंट, प्लांक्स कांस्टेंट जिसकी वैल्यू होती है 6.626 इंटू टेन की power minus thirty four joule second. ज्यादातर 6.62 लिख सकते हैं, 6.62 इंटू टेन की power minus thirty four joule second. ये क्या है? एक सिंगल फोटोन की एनर्जी, एक सिंगल फोटोन की एनर्जी। बिल्कुल आवाज आ रही बेटा, आपके एंड पर गड़बड़ है। Anurag, Millikan's oil drop method की अभी हमें कोई जरूरत नहीं है, जो पढ़ाया जा रहा है उस पर फोकस करो, है ना। जो पढ़ाया जा रहा है उस पर फोकस करो, जो नहीं पढ़ाया जा रहा है मतलब वो किसी काम का नहीं है, तो इसलिए डिस्टर्ब मत करो। तो यहाँ पर एक single photon energy of a photon आप यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हो। इवन इसको आप न्यू को क्या लिख सकता हूँ मैं, एच सी बाय लेमडा, जहाँ पर सी क्या है, speed of light, speed of light जो कि कितनी होती है, three into ten raise to power eight metre per second. और समटाइम्स यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, क्योंकि एच की वैल्यू फिक्स्ड है, सी की वैल्यू फिक्स्ड है, तो क्यों ना हम पहले ही पुट करके इनको सॉल्व कर लें। तो अगर मैं यहाँ एच और सी की वैल्यू पुट कर देता हूँ और इसको रीअरेंज करूँ तो ये आंसर आ जाता है 1240 नैनोमीटर इलेक्ट्रॉन वोल्ट अपॉन लेमडा। यानी यहाँ से आप इस वेवलेंथ को नैनोमीटर में पुट कर दो तो एक सिंगल फोटोन की एनर्जी किस यूनिट में आ जाएगी, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। किस यूनिट में आ जाएगी, इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इलेक्ट्रॉन वोल्ट बहुत छोटी यूनिट है। एक फोटोन 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट अगर मैं एनर्जी की बात करता हूँ तो ये 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन जूल, जो कि बहुत कम है, यानी ये 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की वैल्यू होगी, राइट। तो एनर्जी इस फॉर्मूले को भी आप यूज कर सकते हो 1240 नैनोमीटर इलेक्ट्रॉन वोल्ट, बट अब यहाँ पर वेवलेंथ किस यूनिट में पुट होगी, नैनोमीटर में ही पुट होगी। तो इस पर कुछ क्वेश्चंस बनते हैं, बहुत बेसिक से कुछ क्वेश्चंस चलिए इस पर करते हैं। और मैं आपको बता दूँ ये फॉर्मूला, ये प्लांक्स क्वांटम, प्लांक्स कांस्टेंट, आप सोचो 1900 सेंचुरी में, यानी उस टाइम पर इंट्रोड्यूस किया गया था, आज के लगभग 120 इयर्स पहले, और आज भी इसकी वैल्यू वही है, कोई चेंज नहीं हुआ है। आज भी हम वही डेटा यूज कर रहे हैं। आप सोचो कितनी दुनिया बदल रही, बदल गई, बहुत सारी चीजें चेंज हो गई, इनफैक्ट साइंस बहुत सारी बदल गई, but Planck's quantum, Planck's constant की वैल्यू आज भी जो है वही है। तो किस एक्यूरेसी से उन्होंने फाइंड आउट किया है आप सोच सकते हो, मतलब अनइमेजिनेबल है। ठीक है, तो यहाँ पर ये क्या है, एक फोटोन की एनर्जी। और प्लांक्स ने क्या कहा, जो लाइट आ रही है वो कंटिन्यूअस एनर्जी नहीं है, वो कंटिन्यूअस एनर्जी नहीं है, वो डिस्क्रीट क्वांटिटी में आ रही है। या तो आप एक फोटोन एब्जॉर्ब कर सकते हो या एमिट कर सकते हो, यानी कोई भी सब्सटेंस जो एनर्जी एमिट कर रहा है या एब्जॉर्ब कर रहा है वो फोटॉन्स के थ्रू करेगा, या तो एक फोटोन, दो फोटोन, तीन फोटोन, चार फोटोन। जैसे होता ना कि आप कोई भी सब्सटेंस एक्सचेंज कर रहे हो तो उसमें एटम्स होंगे, पाँच एटम, दस एटम, पंद्रह एटम, आधा एटम नहीं हो सकता। उसी तरह से आधा फोटोन नहीं हो सकता, आधा फोटोन नहीं हो सकता। समझ में आ गई मेरी बात? लिखिए, एक दो क्वेश्चन करते हैं यहाँ पर, बेसिक से सिंपल से क्वेश्चन दे रहा हूँ। Find energy of a photon of wavelength. अब फॉर्मूला कौन सा लगाना आपको, ये इस पर डिपेंड करेगा कि किससे कैलकुलेशन कम हो रही है। जिससे कैलकुलेशन कम लगे वो वाला फॉर्मूला लगाना। एक wavelength, photon of wavelength six six two six angstrom, और ये आंसर जो आपको निकालना है जूल में निकालना है। एनर्जी किसमें निकालनी है? जूल में। एक और क्वेश्चन दे रहा हूँ, find energy of a photon in electron volt having lambda 310 nanometer. बहुत है। सक्षम, ये क्यों अपना solar panel convert one photon to one electron, ये कहाँ की इंफॉर्मेशन है बेटा तुम्हारे पास? मत सोचो, जो कहा जा रहा है ना बस उतना ही सोचो।
श्रीलेखा, आप सर आप बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन करते हो, thank you. बिल्कुल सक्षम नहीं है। दृष्टि का आंसर भी आ गया फर्स्ट पार्ट का या सेकंड पार्ट का, देखते हैं। अच्छा सेकंड पार्ट का तो आंसर आ ही गया। सुजय आएँगे, रदरफोर्ड मॉडल के ड्रॉबैक की, ड्रॉबैक्स की भी बात करेंगे, डोंट वरी। सेकंड पार्ट का आंसर बिल्कुल सही है, 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। फर्स्ट पार्ट का आंसर बताओ, फर्स्ट पार्ट का आंसर बताओ। Energy of a photon joule में बतानी, सेकंड पार्ट का आंसर इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। फर्स्ट पार्ट का आंसर, सेकंड का तो बहुतों ने लिख दिया, फर्स्ट पार्ट का आंसर भी बताओ। Harsh is saying three into ten की power minus thirty four. First part का आंसर, चलो ऑप्शन लिखता हूं फर्स्ट पार्ट का, थ्री इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी फोर। और फर्स्ट का आंसर कोई कह रहा है, फेजल कह रहा है point zero zero three, four point eight multiplied by ten की पावर आई थिंक माइनस पता नहीं कितना लिखा है, थ्री इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी एट और थ्री इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी नाइन और थ्री इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सिक्स भी आ रहा है, सब आ रहा है। थ्री इंटू टेन की पावर, थ्री इंटू टेन की पावर माइनस इलेवन भी आ रहा है। वाह जी वाह, वाह जी वाह। थ्री इंटू टेन की power minus twenty nine, twenty eight, ten की power minus nineteen, one point eight into ten की पावर <laughs> कितने अच्छे डेटा दिए मैंने आपको। चलिए फर्स्ट पार्ट सॉल्व करते हैं। फर्स्ट पार्ट एनर्जी निकालनी है, फॉर्मूला तो 6.626 इंटू टेन की power minus thirty four, right. ये जूल सेकंड यूनिट सब ऐसा यूनिट में पुट कर रहे हैं। एच सी, सी की value three into ten S to power eight divided by six six two six angstrom में, यानी टेन की पावर माइनस टेन। ये कितना आ गया, टेन की पावर थ्री। ये कितना आ गया, टेन की पावर माइनस सेवन, ऊपर गया तो फिफ्टीन, तो थ्री इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन। हाँ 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 हाँ, कौन सी मैथ्स लगा रहे हो बेटा, कौन सी मैथ्स लगा रहे हो? कुछ लोगों का है टेन थ्री इंटू, कुछ लोगों का था थ्री इंटू टेन की power minus nineteen. Hmm, very good, very good. Angstrom और हमें ये नहीं पता। बहुत बढ़िया साहब, बहुत बढ़िया। उन सभी के लिए क्लैपिंग जिन्हें एंगस्ट्रॉम का मतलब नहीं पता है। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। थोड़े दिनों बाद पूछना सर ये एट की टेबल आपने कैसे लिख दी, एट मल्टीप्लाइड बाय सेवन कैसे लिख दिया है? एंगस्ट्रॉम का मतलब नहीं पता हमें, सब पता है। टेलीग्राम कैसे ऑपरेट करना होता है, यूट्यूब कैसे चलाना होता है, सब पता है हमें, कौन सा गेम कैसे खेलना होता है, लेकिन एंगस्ट्रॉम का कन्वर्जन नहीं पता हमें। बहुत बार आजकल जब ना कभी-कभी बहुत सारी जनता मुझे बोलती है ना, आज की जनरेशन बहुत एडवांस हो गई, नहीं बहुत एडवांस हो गई जनरेशन, सही है उनको। <laughs> हम्म। पिकोमीटर भी नहीं पता होगा फिर तो, पिकोमीटर फर्म है। तो answer is three into ten raise to power minus nineteen joule. Second part का ये तो है क्वेश्चन नंबर वन का solution. Question number two direct formula लगा दो, क्योंकि यहाँ पर इस तरह से दे रखा है, तो one two four zero nanometre electron volt, और ये डेटा भी किसमें, नैनोमीटर में, नैनोमीटर में है, तो ये नैनोमीटर से नैनोमीटर कैंसिल, फोर इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इसको जूल में कन्वर्ट करना चाहें four into one point six into ten raise to power minus nineteen joule. बिल्कुल बढ़िया जी आयुष। वैसे तो सीरियसली मैं बता रहा हूं, मेरा बिल्कुल एक परसेंट भी मन नहीं कि मैं आपको ये बताऊं, लेकिन अब क्या ना आगे बीच बीच में कोई ना कोई पूछता रहेगा। तो one angstrom equals to ten raise to power minus ten metre, one nanometre मतलब ten raise to power minus nine metre, one picometre equals to ten raise to power minus twelve metre, one fermi metre equals to ten raise to power minus fifteen metre.
फर्मी। बाकी गूगल पर और देख लेना। और ये सब है एट्थ नाइन टेंथ क्लास की बुक में ये सब है, लेकिन क्या करो हम तो हम्म क्यों? अच्छा कोविड था सर, एग्जाम तो दिए ही नहीं। हम्म ऐसा बहुत सारी जनता कोविड के नाम पर है ना बहुत फायदा उठाती है। फर्मी बोल सकते हो, मुझे फेमटो का नहीं पता, बट टेन की पावर माइनस फिफ्टीन चलेगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, वापस इस पार्ट पर आता हूं, ठीक है। एक और क्वेश्चन पर आता हूं। एक फोटोन की एनर्जी हम यहां से निकाल सकते हैं, राइट। एक फोटोन की एनर्जी हम यहां से निकाल सकते हैं। देन एक और क्वेश्चन यहां पर अब मैं दे रहा हूं, find the number of photons emitted by a bulb by a bulb of capacity 60 watt if it emits light of wavelength 662.
Sixty watt का मतलब पता है? सिक्सटी वॉट का मतलब पता है? वॉट का मतलब होता है सिक्स वॉट यानी joule per second, joule per second, यानी एक bulb 60 joule energy per second emit कर रहा है, राइट। और find the number of photons emitted by a bulb of capacity 60 watt in 1 second. कितने टाइम में? 1 सेकंड में बताना है कि ये कितने फोटॉन्स एमिट करेगा इन 1 सेकंड। आंसर किसके लिए देना है? 1 सेकंड के लिए। इन 1 सेकंड ये कितने फोटॉन्स एमिट करेगा, जल्दी से बताइए। बिल्कुल सृजन सही कहा। आप वाट जनता पूछेगी अब वॉट क्या होता है, मैं कहूँगा वॉट लगा दी बस। वॉट मतलब वॉट लगाना और क्या है, ये आसान है, ये कोई नहीं पूछेगा। सृजन सबको पता वॉट लगाना क्या होता है। दीपिका का आंसर आ गया, शुभम का आंसर आ गया, 10 की पावर 20। दृष्टि का कहना है सर इलेवेंथ की बुक में भी दिया गया है, पेज नंबर 9 पर देखो आप। तो आंसर कितना, number of photons, number of photons 10 की पावर 20। ज्यादातर का आंसर तो 10 की पावर 20 आ रहा है। मयंक बेटा यार तुम क्यों परेशान होते हो और परेशान करते हो? हाँ, फॉर्मूला ये लिखा हुआ है, ये फॉर्मूले। चलिए क्वेश्चन करके देखते हैं। तो पहले यहाँ पर क्या करें कि ये जो बल्ब है वो फोटोन जो एमिट कर रहा है उसकी वेवलेंथ कितनी, इतनी। तो एक सिंगल फोटोन की एनर्जी क्या होगी, एक सिंगल फोटोन की एनर्जी क्या होगी, फिर से वही फॉर्मूला 6.626 इंटू टेन की power minus thirty four into three into ten raise to power eight divided by three one three, sorry three three one three into ten की पावर माइनस टेन। तो ये यहाँ पर पहले तो ये आ गया टेन की पावर थ्री, ये कट के आ जाएगा टू, तो यहाँ पर टेन की पावर माइनस सेवन फिफ्टीन, तो सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन। ये एक फोटोन की एनर्जी हो गई। एक फोटोन की एनर्जी इतनी है और एक सेकंड में बल्ब कितनी एनर्जी एमिट कर रहा है, सिक्सटी जूल। तो नंबर ऑफ फोटॉन्स क्या हो जाएँगे, number of photons per second जो एमिट होंगे, तो एक सेकंड में कितनी एनर्जी एमिट कर रहा है, सिक्सटी जूल। एक फोटोन की एनर्जी कितनी है, six into ten to power minus nineteen, बिल्कुल सही, टेन की पावर ट्वेंटी आंसर। बहुत बढ़िया जी। तो ये बल्ब एक सेकंड में टेन की पावर ट्वेंटी फोटॉन्स एमिट करेगा, टेन की पावर ट्वेंटी फोटॉन्स एमिट करेगा। तो इस तरह के कुछ क्वेश्चंस यहां पर बन सकते हैं प्लांक्स क्वांटम थ्योरी से रिलेटेड, ठीक है। जस्ट मिनट, यहां पर एक बहुत बढ़िया, चलिए देखते हैं एक यहीं से रिलेटेड एक दो क्वेश्चन और करवा रहा हूं आपको। एक और क्वेश्चन कर रहे हैं यहां पर, फाइंड Find the minimum wavelength of a photon required to break one the HH bond, required to break the HH bond given, ये ऐसे लिखा जाता है, बॉन्ड एन, बॉन्ड एनर्जी बोल सकते हो आप इसे कुछ हद तक, bond energy of H H bond equals to, ये डेटा मैं दे रहा हूं, bond energy of H H bond. Calculation आसान करने के लिए थोड़ा डेटा जो है मैं इसी तरह से दे रहा हूं ताकि कैलकुलेशन आसान रहे। Six point six two into ten raise six point six two into six point zero two two, या यूं कह दो into ten kilo joule पर मोल। क्या दे रखी है यहां पर? फाइंड द क्वेश्चन क्या है? Find the minimum wavelength of a photon required to break the H H bond given H H bond की बॉन्ड एंथैल्पी। ये बॉन्ड एनर्जी क्या होती है आप सभी को पता है कि हाइड्रोजन और हाइड्रोजन के बीच में बॉन्ड होता है, तो अगर हमें इस बॉन्ड को तोड़ना है तो बॉन्ड को तोड़ने में एनर्जी देनी पड़ती है, और हम ये कहते हैं कि एक बॉन्ड को तोड़ने के लिए एक फोटोन चाहिए, यानी उस फोटोन की एनर्जी कम से कम इतनी होनी चाहिए कि वो इस एक बॉन्ड को तोड़ सके, यानी उस फोटोन की एनर्जी उस बॉन्ड एनर्जी के बराबर होनी चाहिए कम से कम, या तो उससे ज्यादा हो बट कम से कम उतनी तो होनी चाहिए। तो यहां पर अगर हमें इस बॉन्ड को तोड़ना है तो फोटोन की एनर्जी इस बॉन्ड एनर्जी के बराबर होनी चाहिए। लेकिन अब यहां प्रॉब्लम क्या है कि ये जो बॉन्ड एनर्जी दी गई है वो पर मोल की है, वो कितनी की है, एक बॉन्ड की नहीं है, एक मोल बॉन्ड की है। तो bond energy of one bond क्या हो जाएगी, bond energy of वन बॉन्ड, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, 6.62 into 6.022 into 10 divided by 6.022 into ten raise to power 23। ये किलो जूल में है, किलो जूल में है, ध्यान रखना। तो इसको 4 करके इसको जूल में कर देता हूं मैं, 10 की पावर 4, उससे ये वाली टर्म तो क्या हो गई, कैंसिल आउट। ये एक बॉन्ड की एनर्जी आ गई, और एक फोटोन की एनर्जी भी एग्जैक्टली इतनी होनी चाहिए, एक फोटोन की एनर्जी भी इतनी ही होनी चाहिए। तो इसको किसके इक्वेट कर दो आप, एच सी बाय लैम्डा। तो यहां से एच की वैल्यू 6.62 इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी फोर, सी की value 3 into ten raise to power eight divided by lambda. Data मैंने अच्छे देने की कोशिश की है ताकि ज्यादा कैलकुलेशन अभी ना हो। ये 6.62 से ये कैंसिल आउट हो जाए। अब सारे डेटा बहुत अच्छे से ही दिख रहे हैं यहां पर। तो लैम्डा इक्वल्स टू 10 की power minus thirty four into three into ten की पावर एट इंटू टेन की पावर अगेन 23 डिवाइडेड बाय ये 10 की पावर 4। तो ये भी 10 की पावर 4, ये 10 की पावर 27, यानी 3 into ten raise to power minus seven metre, मतलब 3000 into ten raise to power minus ten metre, यानी 3000 एंगस्ट्रॉम। सही आया क्या? सही लिखा ना, 10 की पावर 23, हाँ सब कुछ सही लग रहा है भाई, सही है ना? हाँ, 3 इंटू टेन की पावर माइनस सेवन, यानी इतनी वेवलेंथ वाला फोटोन अगर हम लेंगे।